दिल्ली के पूर्व मंत्री और आमादमी पार्टी के विधायक कपिल मिश्रा ने सीम अर्विंद केजरीवाल पर करप्शन के गंभीर आरोप लगाए हैं कपिल मिश्रा का आरोप है कि केजरीवाल को उन्होंने अपनी आखों से दो करोड रुपे लेते देखा है कपिल ने ये भी कहा कि केजरीवाल के करीबी दिल्ली के सुवास्ते मंत्री सतेंद्र जैन दस दिन के भीतर जेल जाएंगे सतेंद्र जैन जी दो करोड रुपे अर्विंद केजरीवाल को नगत देते हुए मैंने अपनी आखों से देखा है दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल के लिए पिछले 12 घंटों में चार बार 12 बजे आपके महारती कपिल मिश्रा हाथों में घड़ी लेकर केजरिवाल को वक्त की नजाकत समझाते रहे जो केजरिवाल करप्शन के खिलाफ सड़क की लड़ाई से दिल्ली की सत्ता तक पहुँचे वोनी पर करप्शन की कथा अपने ही हाथों से लिखने का कलंक लगा है आरोप आपके ही महारती कपिल मिश्रा ने सबूतों के साथ लगाए है केजरिवाल केबिनेट से चुट्टी होने के बाद कपिल मिश्रा बागी हो गए राजगाट पर बापू को शुट्धांजली देने के बाद कपिल ने केजरिवाल पर आरोपो के कई बान चलाए कपिल ने खुलासा किया कि उन्होंने अपनी आखों के सामने केजरिवाल को दो करोण रुपए सतिंद्र जैन से लेते देखा कपिल के मताबिक केजरिवाल का कैश्मों उनकी आखों में खटका जब केजरिवाल से कपिल ने सवाल पूछा तो जवाब मिला राजगी तिमें खुछ बाते बात में बताई जाती है कि अरविंद केजरिवाल जी के किसी सगे रिष्टेदार की जमीन के लिए 50 करोड की डील उन्होंने कराई है मैंने ये बात भी अरविंद जी को जाके बताई तो उन्होंने कहा था उन्होंने कहा कि ये बात जूट है और तुमें मुझ पर भरोसा होना चाहिए लेगिन अपनी आखों से कैश देखने के बाद चुप रहना मेरे लिए संभव नहीं था कुरसी जाती है तो जाए प्राण चला जाए बापू की समाधी के सामने खड़े होके जिम्मेदारी से कह रहा हूँ प्राण भी चला जाए तो चुप नहीं रहुआ सीधे रुक करेंगे कपिल मिश्चा का सतिंदर जैन जी का इस्तीफा कराने की तैयारी है तो मेरे को ये कहना है इस मामले में की सच्चाई की जीत की शुरुवात हो गई है और धीरे धीरे ये सारी चीजे दुनिया के सामने आएंगी एक चीज जिससे मेरी सच्चाई और जूट का पता लगेगा अगर सतिंदर जैन जी गिरुफतार होकर जेल जाते है तो कपिल मिश्चा की सच्चाई दुनिया के सामने आएगी और सतिंदर जैन अगर पाक साफ होके निकल जाते है तो ये मान लिया जाएगी कपिल मिश्रा ने जूट बोला है तो ये आप सुन रहे थे कपिल मिश्रा को जिन्होंने एक बार फिर दिन में जो बात कही उसी को शाम को दोराया और पुखता तरीके से दोराया है कि अगर जिस बात को वो कह रहे हैं उसमें तथना सावित हो तो उन्हें जूटा मान लिया जाए बीजेपी ने मामले में राज़पाल को ग्यापन दिया है वहीं कॉंग्रिस ने ब्रहश्टाचारियों के खिलाफ सक्त कारवाई की मांग की अगर कोई व्यक्ती प्रदेश को लूटने की नियत से काम करने लगे और मुख्य मंतरी के पद पे बैठा हो तो फिर तो एक-एक मिनट भारी पड़ता है ये तो हमारा कर्टब भी बनता है कि हम दिल्ली को ऐसी लूट से बचाएं इसलिए हमको एक मिनट भी हम देरी नहीं कर सकते और हमने अपना पुरा ग्यापन दे दिया है कानून अपना काम करेगा और जैसा कि हमें बताया इल्जी साब ने कि कपिल मिस्रा खुद भी यहां सबेरे आये थे उन्होंने अपनी तरफ से कंप्रेन दिया है उस पे जो प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है वो निश्चित रूप से होना चाहिए हमनों का यह जापत यह उनका अंदूरूनी मामला है वो गुरूप की लडाई है सत्ता के लालच में हर वर्ग उनका और हर नेता सत्ता पे कबजा चाहता है इन्होंने भरस्टाचार के विरुद हे हंगामा खड़ा करके बोगस एक बहस डिवेट करके अन्हाजारी के साथ मिलके और आज उसी भरस्टाचार में आप कंठ डूबे हैं के जरिवाल जी की सरकार हो उनके और सहयोगी मंतरी हो तो सभाविक रूप से जो सचाई है वो बहुत दिन आप छुपा नहीं सकते हैं दीरे दीरे जनता के सामने आएगी लालू यादव इन दिनों चोतरफा मुसीबत में घिरे दिख रहे हैं कल सुप्रीम कोर्ट में चारा घुटाले में फैसला आना है राची हाई कोर्ट के फैसले के खलाफ लालू ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की है वही इन दिनों शाहबुदीन के साथ उनका एक स्टिंग ऑपरेशन आने से वो पहले ही विरोधियों के निशाने पर है एक टेलिविजन चैनल पर राश्ट्री जनत अदल के अध्यक्ष लालू पिसाद यादो और जेल में बंद RJT के बाहु बली नेता शाहबुदीन की बाचीत का टेप सामने आने के बाद बिहार की राजनीती में तूफान खड़ा हो गया है खुलासे के बाद BJP नेताओं ने बिहार में राजपाल से मुलाकात की BJP नेताओं ने राजपाल से लालू के खिलाफ कारवाई की मांग की है बिहार के बीजेपी नेता सुशील मोधी ने लालू पर अपराधियों को संरक्षन देने का आरोप लगाया आरोप बीजेपी का है कि नितीश कुमार अपराधियों को संरक्षन दे रहे हैं जेडियू निताओं का कहना है कि इस मामले में प्रशासन अपनी कारवाई करेगा. और उसे हम लोगोंने मांग किया है कि शाबुद्दीन लालु यादो की टेलफोन से बाचीत की मामले पर अविलम डीजीपी और मुक्ष मंतरी को बुलाकर उनसे पूरी जानकारी प्राप्त करें और केंदर सरकारों के एक रिपोर्ट देंगो. साथी साथ बिहार सरकारों को यभी मिर्देश दें कि लालु यादो पर अपरादियों को समरक्षन देने उनसे सांट काट रखने के आरोप में उन पर मुकदमा दर्ज किया जाए और लालु यादो जो चारा घुटाले में सजायाफता हैं और बेल पर हैं उनके बेल को दिप्षक की चर्चा की गई है क्यों वह काम नहीं करने वाला है उस समय भी ओही एस्पी थे आज भी ओही एस्पी हैं राजनेतिक हस्तक छेप कानून के राज में नहीं चला इस बात की पुष्टी हुई पुलिस मुख्याले इन तमाम बिंदूओं को देखता है यह उनका व रिशर से कोई व्यक्ति कैसे बात कर रहा है लालू शाहबुदीन टेपकान पर बिहार में सियासी बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा टेपकान पर लालू के बचाओं में उनकी पार्टी की पूरी फौज उतर चुकी है आजेडी नेतार आमनुज प्रसाद ने पूरे मामल बवा आरजेडी नेता ने अपने ही सरकार पर उठाए सवार लालू के फोन टेपिंग करने पर अपनों से खीरी सरकार लालू शाहबुदीन टेपकान सामने आने के बाद लालू यादो पर चौतरफ़ा वार जारी है लेकिन इस बीच आरजेडी की नेता अपने स्प्रीमो के बच्चाव में सामने आ गए हैं अलाकि रामनुच प्रसाद के उस बयान के बाद महागटबंदन में तल्खी पढ़ गई है जिसमें उन्होंने कहा है कि महागटबंदन सरकार में लालू के फोन टैप हो रहे हैं तो यहां कोई सुरक्षित नहीं है अरजेडी नेता रामनुच प्रसाद के इस बयान को जेडियू ने खारिश किया है लालू शुहाबुतिन टैप कांड के बाद एक बार फिर महागटबंदन के नेता आपस में उलचते नजर आ रही है यह कोई पहला मामला नहीं है इसके पहले दरजुनों बार भी महागटबंदन के नेता आपस में उलच चुके है लेकिन इस बार मामला गंभीर है क्योंकि सवाल महागटबंदन के सबसे बड़े दल की सबसे बड़े नेता पर लगा है आश्वितोष चंद्रा जी मीडिया पटना करारी हार के बाद समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंग यादो का दर्ग आखिरकार रववार को बाहर आ गया मैंपुरी में समर्थकों से सीधे रुबरू होते हुए मुलायम ने कहा कि 2012 में अखिलेश को सीम बनाना उनकी बड़ी गलती थी मुलायम ने यहां तक कहा कि जीत के बाद उन्हें खुद सीम की कुर्सी संभालनी चाहिए थी अखिलेश पर मुलायम का गुस्सा यही नहीं थमा मुलायम ने चुनाव के दोरान अखिलेश के कॉंग्रेश के साथ गढ़बंधन पर भी सवाल खड़े किये उन्होंने आरोप लगाया कि अखिलेश ने उसी कॉंग्रेश पर्टी के साथ गढ़बंधन कर लिया जिसने उन्हें बरबाद करने में कोई कूरकसर नहीं छोड़ी हमारी जिन्दगी बरबाद करने में कांगेश ने कुई कभी ने रख़े मुलायम ने अपने चचेरे भाई और अखिलेश के खास रणनी तिकार राम गुपाल यादो पर भी की निशाना साथा मुलायम ने इशारों ही इशारों में राम गुपाल को शकुनी कहा विधान सभा चुनाव में मिली करारी हार के बावजूद यादो परिवार में पड़ी दरार भरने का नाम नहीं ले रही हाल ही में मुलायम के छोटे भाई और अखिलेश के चाचा शियुपाल ने अलग मोर्चा बनाने का ऐलान किया है उधर मुलायम के बोल भी अब अखिलेश पर बिगड़ने लगे है समाजवादी पार्टी का ग्रह कलेश थम नहीं रहा है मुलायम सिंग का गुसा और दर्द एक बार फिर सब के सामने आया है अब देखना ये होगा कि अखिलेश यादो पिता मुलायम सिंग यादो के इस बयान को किस तरह से लेते हैं आज तोश मिश्रा के साथ लीरेज मिश्रा इंग्या 24-7 लखनो लखनव में बेखव बदमाशों के सरयाम महिला को गोली मारने की सीसी टीवी तस्वीरें सामने आई है महिला होटेल में खाना खाकर बाहर आई कि पहले से घात लगा कर बैठे बदमाशों ने उस पर फाइरिंग शुरू कर दी महिला को बचाने आए गार्ड को भी बदमाशों ने गोली मार दी गोली लगने से गार्ड और महिला गंभी रूप से घायलों गए है घायलों को ट्रॉमा सेंटर में भरती करा आई गया है तरसल खृष्णा नगर इलाके के स्काय हिल्टन होटेल के बाहर मोनिका सिंग पर बदमाशों ने कार में बैठते समय गोली मार दी इसके बाद महिला ने बदमाशों का सामना किया लेकिन इसी बीच बदमाशों की चलाई गोली महिला की गर्दन में जा लगी महिला को बदमाशों से उलशता दे बोचल के गार्ड ने बहादुरी दिखाई और बदमाशों से भिड़ा तो बदमाशों ने उस पर भी गोली चला दी फाइरिंग की आवाज सुनकर तमाम लोग मौके पर पहुंचे तो बदमाशों को भागना पड़ा बताया जा रहा है कि महिला के पती ने किराय का शूटर भेजा था महीं मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस जांच कर रही है नीरज हमारे साथ जुड़े हुए हमारे समभादाता नीरज बताईए कि दोनों गायलों की इस्तिती कैसी है और पुलिस अब तक कहां क्या करवाई कर पाई है अब इसने यह हमला कराया है तो फिलाल पुलिस इसके पती को और जो दोनों शूतर है जिनकी पहचान भी हो चुकी है उनकी तलास कर रही है और बहुत जल्दी माना जा रहा है कि इन सभी को अरेस्ट करके पुलिस सामे लाए दी शुक्रिया इन जानकारियों के लिए केंद्री वित्मंत्री अरुन जेटली ने एशियन डेवलेप्मेंट बैंक से विकास्षिल देशों की जरूरतों और मांगों पर ज़ादा तवज्यों देने को कहा है ADB के अध्यक्ष तिकैलो नाइको ने मुलाकात के दौरान उन्होंने ये बात कही वित्मंत्री ने जापान के वित्मंत्री टारो आसो के साथ बैठकी वित्मंत्री ने मेक इन इंडिया कारिक्रम के बारे में बताया और जापानी कमपनिओं को भारत में मैनेफैक्चरिंग यूनिट लगाने के लिए नेवता दिया खास कर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट्स और रोलिंग स्टॉक्स लगाने के लिए वित्वंत्री ने जापानी कंपनियों को आने को कहा अरुन जेटली एशियन डेवलोपेंट बैंक की सालाना बोर्ड और गवर्नर्स की बैठक में हिस्सा लेने के लिए जापान गए है सरकार जल्द ही महिलाओं के लिए नेशनल पॉलिसी लाने की योजना बना रही है मेडिकल सुविधाएं देना शामिल है आपको बता दें कि मंत्रियों का एक समूप बना रहा है पॉलिसी और समूप की अधिक्षता कर रही है विदेश मंत्री सुश्मा सुराच 2001 से 2011 तक सिंगल महिलाओं के आंकड़े में उन 47 पीज़दी की बढ़ोत्री हुई इस पॉलिसी में महिलाओं के लिए ज्यादा शौचाले बनाने पर जोर रहेगा साथी उत्पीडन का शिकार महिलाएं मुफ्त मेडिकल सुविधा का लाप उठा पाएंगी दिल्ली एरपोर्ट पर बड़ा हाथसा टल गया जेट एरवेस की दिल्ली श्विनगर फ्लाइट की विंक्स दूसरी फ्लाइट से टकरा गई यह हाथसा उस वक्त हुआ जब जेट एरवेस की फ्लाइट श्विनगर के लिए चेक आउफ कर रही थी सभी आत्री सुरक्षित है पटना में गंगा नदी में इस लाण के द्रान पांच बच्चे दूब गए पुलिस गोताखूरों की मदद से चार बच्चों के शव निकाल पाई है एक बच्चे की तलाश चारी है लामा किया और पीपा पुल को जाम कर दिया। इस्थानी लोग प्रशासन के लापरवा रवये से नाराज हैं। क्या आपने कभी पानी के भी तर चेस कहला है या फिर कभी पानी के अंदर साइकल चलाई है? अगर नहीं तो तैयार हो जाएए। क्योंकि गर्मी के मौसम में आप अपने सभी मनपसंद स्पोर्ट्स पानी के अंदर खेल पाएँगे और इसकी शुरुवात हो चुकी है। धूप और गर्मी के इस मौसम में अगर पानी के अंदर ही सारे खेल खेलने को मिल जाएं तो भला इस पानी से बाहर कौन आना चाहेगा। इंजिनिरिंग के दो छातनों की ये सोच जब पहली बार पुने में साकार हुई तब नोट बंदी के बावजूद लोगों का जबरदस्त रेस्पॉंस मिला। अभी एंडर वाटर फेस्टिवल मुंबई में आयोजित किया गया है। इसमें दिव्यांग पाइटिसिपेंट भी हैं। इस फेस्टिवल में लोग पानी के अंदर ऑक्सीजन मास्क लगा कर कई खेलों का मज़ा ले रहे हैं। पानी के अंदर साइकल चलाना हो या फिर चेस खेलना। वॉलीबॉल खेलना हो या होकी खेलना। यहां सब कुछ हो रहा है। और्गिनाइजर की तरफ से सेफटी और सिक्योर्टी के भी खास इंतजाम किये गए हैं। अचरा ऋर्गनाइजर किया और उनको को करने के लिग वी कि डिसेबल होते हैं। तो स्विंग करने नहीं देते हैं। कुछ को जगा कि आप कैसे कर पाओगे तो उनको पुरू करना बढ़ता है। बताके कि हा, I can swim करके, और शिती जबी फिर्स थाम मेला और रेड़ी तो डाइव वित में, मेरा एक प्रेंड दिव्यांशु उसने मुझे सज़ेस्ट किया कि वाइडों उनका एक जहां कई बॉलिवूड सेलेब्रिटी इस अंडर वाटर फेस्टिवल में हिस्सा लेने पहुंचे हैं, वहीं आम लोगों के बीच ये फेस्टिवल आकर्शन का केंद्र बना हुआ है। नित्यानन शर्मा, इंडिया 24-7, मुंबई